जरीता लफांग की हमारे बीच में मौझूद है जो अखिल भारतिय कांग्रेस कमिटी की प्रवक्ता है और आदर्निय सूनिया गानी जी ने इनको जारखंड के लिए पूरा कोडिनेट करने के लिए भीजा है हमारे साथ मौझूद है आदर्निय परवक्ता लाल कि सोना साधिव जी हमारे साथ मौझूद है आदर्निय परवक्ता डॉक्टर राजेस गुटा जी जैसा कि आप सभी को मालूम है कि इन दिनों राजे में जो राजे का मुख्य मुद्दा है उससे भटकाने के लिए भारतिय जन्ता पार्टी के तमाम नेता जो दिल्ली के है चाहे राजे के मुख्या हो या राजे के जितने भी भाज़पा नेता है वो लगातार प्रयासरत है कि जो मूल मुद्दे है उससे भटका करके लोगों को इधर उधर की बात करके गुमरा करने का प्रयास करें और उसके बाद वो दावा करते है जारखंड की खुसाली और सम्रिद्दी का मैं आपसे आज चर्चा करने जा रहा हूँ इस राजे का जो सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी जिसको लेकर के राजे का नौजवान आज सबसे ज़्यादा प्रेशान हाल है साथियों चाहे वो किंद्र की भाजपा नीत सरकार हो कि आप राजे की भाजपा नीत सरकार हो लगातार रोजगार के नाम पर ठगने का प्रयास अनौरत जारी है किंद्र की सरकार के स्तर पर प्रतिवर्स दो करोड रोजगार देने का हसर आप देख चुके हैं कि कितने लोगों को रोजगार मिला और राजे की सरकार की हम अगर चर्चा करें तो लगातार ठगवर्दास जी की सरकार ने यहां के नौजवानों को सिर्फ और सिफ ठगने के लिए कई प्रकार के आयोजन किये स्किल सम्मिट का आयोजन हुआ राजे सरकार की जो से बड़ी नाकामी है कि पूरे पांच वर्ष के कारेकाल में एक भी जारखंड लोग सेवा आयोग की परिच्छा वो नहीं करवा पाए अन्य जो लोग सेवा आयोग के स्तर पर परिच्छाएं ली जानी चाहिए थी पच्चास पच्चास विग्यापन निकाले गए लेकिन उन विग्यापनों का हस्र धाक के तीन पाथ हो गया आज तक एक भी परिच्छा पूर्ण नहीं हो सकी अपरों पर गौर करेंगे तो बार बार हर मंच से चाहे वो भाजपा के रास्ट्रिय अध्यक्छो आज जारखंड के नौजवानों को दिल का टुकड़ा बता करके अपने उद्वोधन की सुरुवात कर रहे हैं लेकिन मैं बता दूँ कि जारखंड के नौजवान अब उनके जूठे आसवासनों के जहांसे में आने वाले नहीं हैं मौजुदा सरकार के मुखिया रगुवारदास जी नाम तो है और इस चुनाओं में मर्यादा पूरसोत्तम के नाम वाले इस व्यक्ति ने सिर्फ और सिर्फ यहां के नौजवानों को ठगने के लिए जूठे विग्यापनों तक का प्रकासन करवाया दावे किये गए कि हमने लाखों की संख्या में रोजगार देने का काम किया गया लेकिन मैं चंद आकड़े आपके समख्य रखना चाहता हूँ हम एक रचनात्मक विपक्ष है और हमने बराबर सच्चाई से जार्खन की जन्ता को अउगत कराने का काम किया है और इस चुनाओं में भी हम सच्चे आकड़े आपके सामने रखने जा रहे हैं कि सरकार के स्तर पर मात्र 27,423 नियुक्तिया ही हुई है जबकि विग्यापन आपके ही लब्द प्रतिष्टित अख़बारों और मीडिया चैनलों में आया या अभी आपके कबरेज के दौराल जिन नेताओं ने बराबर ये दावा पेस किया कि हमने यहां लाखों की तादाद में नौकरिया दी और अंडमान और निकोबार में 264, लक्षदिप में 248, पुडुच्वरी में 229 और गुजरात में 199 यह आकड़े मैंने आपके समझ इसलिए रखे कि सभी राजियों में जार्खन से ज़्यादा मंद्रेगा की मजदूरी दी जा रही है यानि मजदूरों का भी सोसन कर रही है यह सरकार सरकार की परिकल्पना राजिकी आधी आबाजी को स्वर रोजगार से जोड़कर उस परिवार को समाजीक और आथिक रूप से ससक्च करने की है बड़े बड़े पोस्टर लगते हैं दीन द्याल अंतियोदे उजना राष्ट्रिय ग्रामीन आजीविका मिशन सरकार के इस सोच को मूद रूप देने में वरदान साबित हो सकता था अगर सरकार की नियत ठीक होती हमारी माता भहने भी आज ससक्त होती अगर ऐसा हुआ नहीं मिशन के तहट संचालित जारखंड स्टेट लाइवलि हूट जिसके तहट 263 प्रखंडों में मिशन के तहट अब तक 2,002,000 सक्खी मंडलों का गठन किया जा चुका है उनका उप्योग किस संदर में किया जाता है यह हाल के दिनों में चुनाव आयोग में वहां की एक सक्खी मंडल की अध्यक्षा ने पत्र लिक करके चुनाव आयोग को ओगात कराने का काम किया कि मात्र और मात्र भीर लाने के लिए उनका उप्योग किया जाता है ये सभावे ये प्रमान जो है ये सभी लोगों के सामने सपस्ट तयार परिलक्षित हो रहा है कि जारखंट की भाजपा और यहां की सत्ता में बैठे हुए लोग किस प्रकार से नोजवानों को, महिलाओं को छलने का प्रयास कर रहे है हम जो एक हमने मिसन चला रखा है कि हम हर दिन सरकार से 5 प्रस्म पूछेंगे तो आज मैं आपके माध्यम से सरकार से 5 प्रस्म करना चाहता हूँ हमारा पहला प्रस्म है कि पाच वर्सों में जारखंड लोग सेवायों की एक भी परिक्षा क्यों नहीं हो पाई भाजपा यहां के युवाओं को इस बात का जवाब दे नई सीक्षक नियुक्ति और टेट नियमावली में बदलाओ कर राज्य के बाहरी अभियप्थियों को क्यों लाग पहुचाया गया यह हमारा दूसरा प्रस्न है नियोजन निती का निधारन कर राज्य को ही 11 और 13 जिलों में बाढ़ कर यहां के ही नौजवानों को यहां के रोजगार से वंचित करने का जो प्रयास किया गया वो क्यों किया गया भाजपा इस बात का जवाब दे इस किल सब्मिट के नाम पर यहां की गरीब जनता की गाड़ी कमाई के टैक्स के पैसे का दुरूप्योग कर लोगों को रोजगार के नाम पर ठगने का प्रयास क्यों किया गया भाजपा इस बात का जवाब दे अस्थानिय नीती से अस्थानियता को ही गाड़ कर यहां की नौकरियों में बाहरी अभियर्तियों को लाद पहुंचाने का काम जो एक सड़ियंत्र है वो भाजपा ने क्यों किया इस बात का जवाब भारतिये जनता पार्टी को चुनाओ के दौरान युवाओं को देना च हो चाहे वो मिगाले हो चाहे बिकोवा और चाहे करनाटता हो मों स्ट्रेीडिंग चली रही दिग गजे बीजेपी कर लें इस बार उन्होंने ऐसी लाट ने असे लौट को सभिरेत अब साड़े साड़े पांच वजे क्ल कैसे काओ जो़िए वो पता फीर थे रही हो ओं तो और हम आशा करते हैं कि आने वाले दिलों में एक बहुत स्थिर सरकात है और आप लोग सही आकड़े यहां के पाठक को यहां के दर्शक को दिखा सकें बहुत-बहुत धन्यवाद